तो ये वीडियो FINANCIAL MANAGEMENT के लिए है, सेमेस्टर फाइव के लिए। ऑनर्स का एग्ज़ाम हो चुका है, ये प्रोग्राम वालों के लिए है। रेगुलर कॉलेज का एग्ज़ाम कल है, मैं आज रात में वीडियो बना रहा हूँ और इससे साथ कुछ मैं पॉइंट बताना चाहूँगा जिसको ज़रूर फोकस करके जाए। एसओएल वालों का और नॉन कॉलेज वालों का बाद में है, तो वो वीडियो इससे बेनिफिट ले सकते हैं। सर सर बच्चों का कहना है कि हमने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा, सिर्फ ये उनके लिए है वीडियो जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा। तो सर कैसे पढ़ना है सर? सबसे पहले आपको ख़त्म करना है सर लीवरेज। मैं हर वीडियो में बताता हूं और आपको भी बता रहा हूं। नंबर दो पे ख़त्म करना है सर आपको कॉस्ट ऑफ कैपिटल। जिसने कुछ नहीं पढ़ा, बहुत सारे ऐसे बच्चे मिले जिन्होंने कहा सर हमारे साथ ऐसी हैपनिंग हो गई, हम नहीं पढ़ पाए, क्या हम पांचवें सेमेस्टर का एग्जाम छठे सेमेस्टर के साथ दे सकते हैं? तो जवाब है नहीं, आपका पूरा साल खराब होगा। और मेरी बस यही रहे कि आपका साल खराब ना हो जाए, बस मुझे इसी बात का डर है। अगर आप थर्ड सेमेस्टर में होते तो चलिए आप देखेंगे मैं थर्ड सेमेस्टर पे ज़्यादा फोकस नहीं, मैं फिफ्थ सेमेस्टर पे, कोई बच्चों आपका साल खराब हो सकता है इसमें। नंबर तीन पे आप खत्म करिए सर, नंबर थ्री पे value of firm sir, number चार पे करिए डिविडेंड, और नंबर पांच पे करिए सर आप वर्किंग कैपिटल, और नंबर छह पे कर लीजिए कैपिटल बजटिंग। सर अगर मैं बात करूं लीवरेज, सर वन डे में खत्म हो जाएगा। Sir cost of capital one day में खत्म हो जाएगा। Sir value of firm one day में खत्म हो जाएगा। इतने मैं वीडियो में मार्क करूंगा, इतने स्टार लगाऊंगा कि वन डे में आप खत्म कर पाओ, इतना ही लगाऊंगा, ज्यादा नहीं। ये भी वन डे में खत्म हो जाएगा आपका। Working capital sir half day, half day sir capital budgeting balance जो भी दिन बचे आप इसके अंदर लगा दीजिए आराम से। तो सर ये दो चार साढ़े चार दिन का है आपका एग्जाम, सेवनटीन को है, मैं दस दिन पहले बता रहा हूं। तो जो बाकी के पेपर है उसमें से एक एक घंटा निकाल निकाल के उसको मैनेज करिए, डेफिनेटली आपका पेपर सॉल्व होगा टाइम पे। मैं आपके साथ हूं। अगर आप सिर्फ ये चैप्टर कर लेते हैं ना, मैं गारंटी कहता हूं आपके सिक्सटी मार्क्स आएंगे। सिक्सटी मार्क्स सिक्सटी परसेंटेज नहीं है, सेवेंटी फाइव में से आप सिक्सटी मार्क्स तो स्कोर कर लेंगे। जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा हुआ, कुछ भी नहीं पढ़ा हुआ, काफी सारे बच्चे बोल रहे हैं सर यूट्यूब पे तो काफी सारे वीडियो हैं कैपिटल बजटिंग के, तो हम थक गए थे ले लेके। मेरा कहना है कि यूट्यूब पे देखो मैं पूरा सिलेबस डालता हूं, फिर भी कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो कि यूट्यूब से आते हैं, बोलते हैं सर क्या डिफरेंस है एप्लीकेशन में और इसमें। तो मैं वही कहना चाहूंगा, यूट्यूब पे और एप्लीकेशन पे कोई डिफरेंस नहीं है। एप्लीकेशन पे अभी भी क्लासेस चल रही है, रिवीजन लेक्चर्स चल रहे हैं। एप्लीकेशन पे आने के बाद आपको डाउट सेशन मिल जाता है, डाउट के लिए प्रॉपर आपको टाइमिंग दे दिया जाता है जिसमें आप वॉइस कॉल पे करके डाउट ले सकते हैं। मैंने हालांकि वहाँ यूट्यूब पे भी दिया हुआ है और कोशिश वहाँ पे भी है मैं पूरी सॉल्व करूँ, क्योंकि मेरे लिए चाहे पेड बच्चा हो चाहे नॉन पेड है, यूट्यूबर यूट्यूब पे बच्चा हो, मेरे लिए स्टूडेंट तो स्टूडेंट है। दूसरा सर सबसे मेन बात, नंबर ऑफ वीडियो रिड्यूस हो जाएगा। यूट्यूब पे जहां आपका लीवरेज की 20 वीडियो होंगी, यहां पे आपको 3 से 4 वीडियो में ख़त्म कर देंगे। इनफैक्ट ये वैल्यू ऑफ फर्म ना आप अगर देखा जाए तो 3 घंटे में मैंने ख़त्म किया, रिवीजन लेक्चर में भी ख़त्म किया, तो बस ये बेनिफिट है। सर क्या आप एप्लीकेशन पे फ्री कोर्स लॉन्च नहीं कर सकते? तो देखो एप्लीकेशन पे मेरे पास, क्योंकि जो मैंने एप्लीकेशन लिया हुआ है वो थर्ड पार्टी का एप्लीकेशन है, इतना ही बड़े लेवल पे मैंने खुद का एप्लीकेशन थर्ड पार्टी से बनवाया हुआ है, तो उनके कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होते हैं कि फ्री में आप कोर्स लॉन्च नहीं कर सकते। तो सर बेसिक बहुत नॉमिनल प्राइस पे हम बच्चों को दे रहे हैं और बहुत बच्चों ने बेनिफिट लिया भी है और बहुत बच्चे ले भी रहे हैं। सर नॉमिनल प्राइस क्या होगा? मेरे कोर्स का प्राइस 1250 है, अगर मैं कह दूं नॉमिनल प्राइस 100 रुपये है, कुछ बच्चे तब भी कहेंगे ज़्यादा है। मैं कह दूं अगर मेरा नॉमिनल प्राइस 1000 रुपये है, तब भी बच्चे कहेंगे ज़्यादा है। और या कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो कि कह सकते हैं कि 1000 रुपये बहुत कम है, और कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो बोल सकते हैं कि सर 1000 रुपये बहुत ज़्यादा है। तो मैं नीचे कॉन्टैक्ट नंबर दे रहा हूँ, जो आपका सेल्स हमारा, जो कि सेल्स वैसे इतनी बड़ी टीम है नहीं हमारी, मैं सिंपल सी बात कहूँगा, जो चीज़ फैक्ट है वो मैं फैक्ट बातें करता हूँ। तो मैंने एक पर्सन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से रखा हुआ है, आप उनसे कांटेक्ट करिए। आपके जो आपकी कैपेबिलिटी है सर, जो आपकी कैपेबिलिटी है, जितना आप अफोर्ड कर सकते हैं, आप उनसे बोलिए, आपको वो कोर्स एक्टिवेट कर देंगे। 4 से 5 दिन में आपका पूरा साल बच जाएगा। मेरी फीस इतनी ज़्यादा भी नहीं है, लेकिन फिर भी मैं पूरी कोशिश करूँगा आपकी मदद करूँ। जब आपका पूरा साल बच जाएगा तो डेफिनेटली आप भी एक बार मुझे याद करोगे लाइफ में कि हाँ सर ने हमारा एक पेपर का टाइम बचा दिया। तो बच्चों मैं आपसे यही उम्मीद करता हूँ कि आप पढ़ने लगें और 4 से 5 दिन में एफएम को ख़त्म कर दें, किसी हाल में ख़त्म कर दें, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैंने कहा है कि आप जितनी मेहनत करेंगे उससे कहीं ज़्यादा मैं आपको करके दिखाऊंगा आपके साथ। आप मेहनत करने वाले बनिए, मैं मेहनत कराने वाला हूं आपके साथ। और डेली बेसिस पे एप्लीकेशन पे मैं स्ट्रेटेजी भी भेजता जा रहा हूं कि आज ये करो, आज ये करो, इसके अकॉर्डिंग। तो होपफुली आपको हेल्प मिलेगी थोड़ी बहुत, ज़्यादा समय नहीं लूंगा, अभी आपका एग्जाम है, तो इस चैप्टर को इस तरीके से करिए। Thank you so much. अपने दोस्तों को भी बताइए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, अगर इच्छा करता है तो करिए, अदरवाइज तो देखिए मैं तो क्लास डालता ही जा रहा हूँ, चाहे बच्चा कुछ भी करे, मैं नहीं रुकने वाला। चलिए sir, thank you so much.